हलो बच्चो बच्चो आज का हमारा टॉपिक है हमारी भासा भासा किसे कहते हैं तो अपनी बात बताने और दूसरे की बात जानने का माध्यम ही भासा है हम अपने मन के भाव विचारों को दूसरों तक कैसे पहुंचा सकते हैं तो बोल कर या लिख कर या दूसरों के विचार एक दूसरे के साथ अपने विचार बोल कर प्रकट कर रही है और दूसरे चित्र में आप देख सकते हैं कि ये दोनों अपने विचारों को एक दूसरे तक लिख कर प्रकट कर रहे हैं अर्थात हम अपने मन या अपने विचारों को दूसरों तक बोल कर या लिख कर प्रकट कर या दूसरे के विचार को समझते हैं इसे यही माध्यम ही भासा कहलाता है तो बच्चों नेक्स वीडियो में फिर मिलेंगे तब तक के लिए घर पे रहिए सुरक्षित रहिए धन्यवाद